यहाँ पे हम देखते हैं place value of numbers क्या होता है For example, मेरा number कुछ ऐसे है Place value के लिए मैं right side से चलता हूँ जो मेरा पहला digit है, यह होगा मेरा units place Second होगा tenths place, third होगा hundreds और fourth होगा thousands place लेकिन यह आता कैसे है, यह हमारा आया कहां से और इसका मतलब क्या है इसके लिए, suppose हमें यह number को कुछ बोलना है तो मैं इसे कैसे बोलूँगा, मैं इसे बोलूँगा 4268, यह यह 4268 होगा, कुछ ऐसे 4268, यह जो 4 था, उसमें thousand आ रहा है तो इसलिए 4 मेरा thousands place में है 268 बोल रहा हूँ, यानि 2 में hundreds आ रहा है तो 2 मेरा hundreds place में है 68 बोल रहा हूँ, यानि 6 के बाद 0 है एक तो 60 मेरा tens place में है, और 8 सिरफ अकेला है तो यह मेरा units place में होगा, तो place value कुछ ऐसे होता है एक example ले लेते हैं हम, सपोज मुझे बताना है 6 का place value क्या है, 4 to 68 में तो मैं देखूंगा, कि जो 6 है मेरा, यह कौन सा number पर आता है इस second number पर आता है, अगर मैं ऐसे चलो तो, right से second में मतलब यह मेरा tens place है